हेलो स्टूडेंट्स, मैं kushal sharma। आज हम नाइन्थ क्लास का 8.2 एक्सरसाइज में फोर्थ क्वेश्चन करने वाले हैं। देखिए क्या है, A B C D is a trapezium in which A B is parallel to D C and B D is a transversal. तो आप नोटिस कर रहे हैं भाई, देखिए दो लाइन पैरेलल है और एक ट्रांसवर्सल है, तो मे बी हमें ज़रूरत पड़े, अभी कुछ कह नहीं सकते कि ये अल्टरनेट एंगल इसमें कैसे होंगे, इक्वल होंगे। चलिए देखते हैं। And is the mid point of A D, A D का एक मिड पॉइंट है यहाँ पर, and a line is draw through E parallel to A B, A B के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ की गई है, ठीक है, जो आगे जाकर इस बी डी Diagonal को कहीं ना कहीं कट कर रही है। तो यहाँ पर कोई नेम नहीं दे रखा है, हम अपनी तरफ से नेम दे देते हैं O. Okay, and intersecting B C, B C को वो इंटरसेक्ट कर रही है एफ पर, एफ पर जाकर। सो, हमें शो करना है कि जो एफ पॉइंट है वो बी सी का क्या होगा, मिड पॉइंट होगा। ओके, सो बेसिकली यहाँ पर हम, अ, मिड पॉइंट थ्योरम के कन्वर्स की हेल्प लेने वाले हैं। Converse of mid point theorem बोल सकते हैं हम इसको। अ, चलिए देखते हैं, इसका फिगर बना लेते हैं, A B C D E F. Okay, ठीक है, देखते हैं Trapezium ऐसा बन पाता है या नहीं बन पाता है। बन तो गया, चलो। A B C and D, okay, और बी डी एक Diagonal है, ठीक है। अब ए डी का एक मिड पॉइंट लिया गया है ई, जिसको आगे बढ़ाया जाए, पैरेलल आगे बढ़ा रहे हैं, किसके पैरेलल, ए बी के पैरेलल आगे बढ़ा रहे हैं। तो ये बी सी को कहीं एफ पर जाकर इंटरसेक्ट कर रहा है। अभी जस्ट हमें इतना पता है कि वो इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है। मैंने इसका आगे वाला पार्ट बनाया नहीं है ऐसे ही। ओके, हमें ये प्रूव करना है कि ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो एफ है ना, वो बी सी का मिड पॉइंट होगा। तो मिड पॉइंट दिखाने के लिए हम ये दिखा दें कि सी एफ और बी एफ आपस में कैसे हैं, इक्वल है। तो इक्वल होंगे तो ऑब्वियस सी बात है एफ मिड पॉइंट हो जाएगा, है ना। सो देखिए गिवन में हमारे पास क्या है कि भाई A B and C D are parallel and E is mid point of किसका, ए डी का। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं भाई, ई मिड पॉइंट होने का क्या मतलब है कि ए से ई का डिस्टेंस और डी से ई का डिस्टेंस, ए ई और ई डी, ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे, है ना। अब हमें प्रूव क्या करना है, टू प्रूव, टू प्रूव में हमें ये दिखाना है कि F is mid point किसका, ऑफ बी सी का। इसको हम दैट इज़ में डाल देते हैं। दैट इज़ हमें क्या दिखाना है कि भाई बी एफ और एफ सी हम क्या दिखा दें, इक्वल, तो यानी कि एफ मिड पॉइंट हो जाएगा। ठीक है, सो प्रूफ स्टार्ट करते हैं। सो प्रूफ में देखिए हम क्या लेकर चलने वाले हैं। हम एक्चुअली इस ट्रायंगल को लेकर चलने वाले हैं जिसमें एक हमारे पास ई मिड पॉइंट है और उससे एक पैरेलल लाइन आगे ड्रॉ की गई है। ठीक है, किसके पैरेलल, बी सी के पैरेलल। चलिए देखिए <clears throat> इन सॉरी ब्लैक, हाँ ये रहा, in triangle A B D E is mid point of A D, ठीक है, and E O, B D को एक जहां काट रहा है उसको हमने ओ नाम दे दिया। E O is parallel to A B. इस, अब इसका रेफरेंस दे देते हैं भाई, ई ओ पैरेलल कैसे पता चला। देखिए ये हमें यहाँ पर बोला गया है कि a line is drawn through E parallel to A B, है ना, तो ये भी हम यहाँ पर गिवन में मेंशन कर दें, and E F is parallel to A B. देखिए पूरी ई से पास होने वाली लाइन सभी पूरी की पूरी ही हमारे पास ए बी के पैरेलल हो जाएगी ना, तो पूरी लाइन पैरेलल है तो उसका जो छोटा सा टुकड़ा होगा वो भी तो पैरेलल ही रहेगा। ओके, सो अब हम बोल सकते हैं therefore by converse of mid point theorem. Mid point theorem का कन्वर्स क्या कहता है कि भाई कोई ट्राइंगल है, ट्राइंगल की एक साइड एक साइड के मिड पॉइंट से अगर बची हुई दोनों साइड के में से किसी भी एक साइड के पैरेलल हम आगे लाइन ड्रॉ करें तो वो तीसरी लाइन को कहीं ना कहीं तो कट करेगा। तो वो जो कटिंग पॉइंट है वो कटिंग पॉइंट एक्चुअल में मिड पॉइंट होगा किसका, इस तीसरी लाइन का, यानी कि ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो अब हम उसी लॉजिक की हेल्प ले रहे हैं। तो देखिए ए बी डी ट्राइंगल था, ई मिड पॉइंट था, ई ओ इसके पैरेलल हो गया, तो ऑब्वियस सी बात है मिड पॉइंट थ्योरम का कन्वर्स यहाँ पर लागू हो सकता है, यानी कि ये जो ओ है वो ओ इस बी डी का क्या बन गया, मिड पॉइंट बन गया। तो हम बोल सकते हैं by converse of mid point theorem O is a mid point किसका, ऑफ बी डी का, है ना। ये मिड पॉइंट हो गया, इसको हम वन बोल देते हैं, इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। ओके, अब हम हेल्प लेने वाले हैं किसकी, ट्राइंगल इस बी सी डी की, ठीक है। इस बी सी डी ट्रायंगल पर काम करें तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे कि देखो ओ एक साइड बी डी का मिड पॉइंट है, ठीक है। अब ये ओ एफ इस सी डी के पैरेलल हो जाएगी। क्यों पैरेलल हो जाएगी, इसको रेफरेंस के तौर पर हम पहले लिखकर शो कर देते हैं। सिंस, क्योंकि देखिए ई एफ किसके पैरेलल है, ए बी के, गिवन है इसलिए तो हम सिंस बोल रहे हैं। एंड ए बी किसके पैरेलल है, सी डी के। ये भी कहाँ से पता चला, ये भी गिवन से पता चला, है ना। ये देखिए ई एफ भी ए बी के पैरेलल है और जो सी डी है वो भी ए बी के पैरेलल है। रेफरेंस दोनों का गिवन में बोल देते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है ई एफ और सी डी ये दोनों भी आपस में क्या हो गई, ये दोनों भी आपस में पैरेलल हो गई। अब पूरी ई एफ पैरेलल है तो ई एफ का जो छोटा सा टुकड़ा होगा ओ एफ, वो भी तो सी डी के पैरेलल ही रहेगा, है ना। इसको हम टू बोल देते हैं। अब हम इसकी हेल्प लेने वाले हैं। अब हम किस ट्रायंगल पे काम करेंगे, फिर से इसी तरह का काम हम करने वाले हैं। तो बी सी डी ट्रायंगल पर काम करते हैं और ये कहेंगे कि यहाँ पर तो ई था मिड पॉइंट, अब इस ट्रायंगल में ओ हो जाएगा हमारा मिड पॉइंट। तो देखिए in triangle B C D O is mid point of B D, है ना। ये कहाँ से पता चला, ये हमें पता चला फ्रॉम वन से। And O F is parallel to C D, ये कहाँ से पता चला, ये पता चला हमें फ्रॉम टू से। तो फिर से हमारे पास कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट की जो कंडीशंस हैं वो सेटिस्फाई हो रही है। भाई एक साइड का मिड पॉइंट पता है, ठीक है, और एक साइड के पैरेलल एक लाइन पता है, तो यही दोनों चीज़ें तो चाहिए होती है हमें कन्वर्स के लिए। तो फिर से हम बोल देते हैं therefore by converse of mid point theorem, मतलब ऊपर मैंने थ्योरम ली नहीं लिखी वैसे, मिड पॉइंट थ्योरम, हाँ राइटिंग काफ़ी गंदी होती जा रही है। हम बोल सकते हैं कि जो एफ है वो इस तीसरी साइड सी डी का, सॉरी बी सी का, हाँ F is mid point of B C. और हमें देखो यही तो दिखाना था कि एफ जो है, so that F is the mid point of B C.
है ना। सो आई होप आपको ये जो क्वेश्चन है वो समझ आया होगा। हमने यहाँ पर बेसिकली एक एक करके दो बार दो ट्राइंगल्स पर converse theorem of mid point जो है उसको यूज़ किया। पहले यहाँ से मिड पॉइंट से पैरेलल लाइन ड्रॉ की तो ये मिड पॉइंट बन गया, फिर यहाँ इस मिड पॉइंट से पैरेलल लाइन आगे बढ़ी तो इसने इस तीसरी लाइन को को मिड पॉइंट प्रूव कर दिया एक्चुअल में, है ना। So please click the like button और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। Thank you.